स्टूडेंट्स, देखिए आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट एक टॉपिक आपको कराने जा रहा हूँ जो आपकी बहुत हेल्प करेगा Numericals में। और ये जो टॉपिक मैं आपको कराने जा रहा हूँ ये बेटा बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करता है। मैं बार-बार स्ट्रेस, स्ट्रेस इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि इसको आप बहुत ध्यान से समझिएगा। ये टॉपिक जल्दी से आपको नहीं मिलेगा, तो इसलिए आप इसे ध्यान से देखो। जल्दी से नहीं मिलने का मतलब जल्दी से किसी बुक में नहीं मिला करता है, तो बहुत ध्यान से समझिएगा। देखो आज का जो टॉपिक है relating mole fraction in liquid and vapour state. Relating mole fraction in liquid and vapour state. Liquid और वेपर स्टेट का मोल फ्रैक्शन को आपस में रिलेट करना, इसको हम इस नाम से भी जानते हैं, relation between Raoult's law and Dalton law. Raoult और Dalton को कैसे रिलेट करते हैं, इस नाम से भी इसको जानते हैं। तो देखो यहां मैं जिस सॉल्यूशन की बात करूंगा, ये जो बेटा मेरा सॉल्यूशन है इसमें टू वोलेटाइल कंपोनेंट मेरे होंगे ए एंड बी। इसकी यहां मैं बात करूंगा two volatile component A and B. देखिए मेरे पास ये एक पोर्ट है, ये ऊपर से क्लोज है बेटा, क्लोज कर दिया मैंने इसको। देखो इसमें टू वोलेटाइल कंपोनेंट हैं ए प्लस बी। वोलेटाइल हैं तो बेटा इनकी वेपर फॉर्म होंगी, क्योंकि दोनों वोलेटाइल हैं तो दोनों की वेपर बनेंगी। अब बताइए बेटा ये जो वेपर है, ये जो वेपर है, इस वेपर में ए होगा या बी होगा या दोनों होंगे? क्योंकि दोनों दोनों क्या है वोलेटाइल, तो इसमें क्या होगा, दोनों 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 होंगे। इसमें ए भी होगा और बी भी होगा। ये जो मेरी वेपर है, क्योंकि किसकी वेपर है ये, ए और बी की, और ये दोनों क्या है, वोलेटाइल। तो देखिएगा बड़े ध्यान से, ये जो लिक्विड है, ये लिक्विड जो दो कंपोनेंट हैं इसके अंदर, जो सॉल्यूशन है मेरा, इसके अंदर दो कंपोनेंट हैं, वो दोनों वोलेटाइल हैं, इसमें भी ए और बी है। और ये जो वेपर है, ये वेपर किसकी होंगी, ए और बी की, क्योंकि ये क्या है, वोलेटाइल। तो इसमें भी क्या है बेटा, ए और बी। तो देखो यहाँ जो मैं मोल फ्रैक्शन ऑफ ए लिखने जा रहा हूं, ये क्या होगा बेटा, ये होगा mole fraction of A in liquid solution. Mole fraction of B, ये क्या होगा, mole fraction of B in liquid solution. Y A, ये देखो ध्यान से, mole fraction of A in vapour state, Y B, mole fraction of B in vapour state. यानी कि जो एक्स ए है ये मोल फ्रैक्शन है, किसका मोल फ्रैक्शन, ए का लिक्विड सॉल्यूशन के अंदर। जो बी है बेटा मोल फ्रैक्शन है बी का किसके अंदर, लिक्विड सॉल्यूशन के अंदर। जो वाई ए है ये मोल फ्रैक्शन ए है वेपर स्टेट में, यहाँ मैं यहाँ पर, और जो बी है ये मोल फ्रैक्शन बी है वेपर स्टेट में। तो देखो यहाँ तक हमने बात सीखी, आगे देखिए ध्यान से। According to Raoult, according to Raoult's, Raoult's क्या कहता है देखिएगा, हमने, हम पढ़ चुके हैं Raoult's को। Raoult's कहता है vapour pressure of volatile, vapour pressure of volatile component is directly proportional to its vapour pressure in its pure state.
ये कहता है Raoult's law, हम पढ़ चुके हैं कि vapour pressure of volatile component is directly proportional to its vapour pressure in its pure state. यानी कि वेपर प्रेशर, एक वोलेटाइल कंपोनेंट का जो वेपर प्रेशर होता है वो उसकी प्योर स्टेट के वेपर प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हुआ करता है। ये हम बेटा पढ़ चुके हैं, पहले हमने बता चुके हैं हम आपको। तो देखिएगा जो वेपर प्रेशर ऑफ ए है बेटा, ये इसकी प्योर स्टेट जो पी नोट है इसे मैं शो करता हूं, and mole fraction of A. यहां देखो एक्स ए क्या है, मैं ऊपर बता चुका, ये है बेटा mole fraction of A in liquid solution. और जो बेटा पीबी है वेपर प्रेशर ऑफ बी, ये किसके इक्वल होगा, P naught B into mole fraction of B. ये पी नोट बी क्या है, प्योर स्टेट का vapour pressure and mole fraction of B, यानी कि एक्स बी क्या होगा बेटा, mole fraction of B in liquid solution. तो इसका आगे देखिए बड़े ध्यान से, ये थोड़ा सा मैं फिर आपको बता रहा हूं इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ा ध्यान से समझ के चलिएगा। अकॉर्डिंग टू Dalton, अब देखो Dalton ने क्या कहा, अकॉर्डिंग टू Dalton, Dalton क्या कहता है, Dalton statement if calculate the partial pressure of A. Partial pressure का मतलब होता है बेटा इंडिविजुअल। यदि मान लो ए और बी है तो इंडिविजुअल ए का कितना प्रेशर है उसे बोल रहा हूं मैं पार्शियल प्रेशर। तो ये जो पार्शियल प्रेशर ऑफ ए होता है, इसको मैं, जिसको मैं क्या जानता हूं, known as pressure of A. ये जो पार्शियल प्रेशर ऑफ ए है, यानी कि ए और बी मेरे कंपोनेंट है, तो जो ए का इंडिविजुअल प्रेशर है उसको बोल रहा हूं पार्शियल प्रेशर, और जिसको मैं किस नाम से भी जानता हूं, known as pressure of A, यानी कि जो प्रेशर ऑफ ए है, इंडिविजुअल प्रेशर ऑफ ए, जिसको मैं पी ए के नाम से भी जानता हूं, partial pressure of A known as P A is equal to the टोटल प्रेशर, जिसे मैं कहता हूं P total, into mole fraction of A in vapour state. ये बेटा इनटू का साइन है, इनटू मल्टीपल का साइन है। तो देखिए इसने क्या कहा, Dalton स्टेटमेंट ने क्या कहा, if calculate the partial pressure, यदि मैं पार्शियल प्रेशर ऑफ ए को कैलकुलेट करूं, जिसको मैं प्रेशर ऑफ ए के नाम से भी जानता हूं, पार्शियल प्रेशर ऑफ ए को जिसको मैं प्रेशर ऑफ ए के नाम से भी जानता हूं, is equal to the total pressure into mole fraction of A in vapour state, ये इसके इक्वल होता है। यानी कि partial pressure is equal to होगा बेटा according to Dalton total pressure, यानी कि पी टोटल, जिसको मैं बोल रहा हूं P total into mole fraction in vapour state. ये, ये फॉर्मूला दिया किसने कहा, ये, ये कहा बेटा Dalton ने, Dalton ने कहा। देखो ध्यान से कि पार्शियल प्रेशर जो होता है वो total pressure into mole fraction in vapour state. अब बताइए यदि मैं पार्शियल प्रेशर ऑफ ए, जिसे मैं प्रेशर ऑफ ए भी बोलता हूं, जो मैंने ऊपर बताया था कि पार्शियल प्रेशर ऑफ ए जिसे मैं प्रेशर ऑफ ए भी बोलता हूं, ये किसके इक्वल होगा, ये इक्वल होगा बेटा total pressure into mole fraction of A in vapour state. यानी कि जो पी ए होगा बेटा, टोटल प्रेशर को मैं क्या बोलता हूं, पी टोटल, इसको बोल रहा हूं मैं पी टोटल। तो P A equal to P total into, अभी मैंने पीछे बताया था कि वेपर स्टेट में जो मोल फ्रैक्शन होता है उसको मैं किससे डिनोट करता हूं, वाई ए से, अभी बताया था इनटू वाई ए, कि वेपर स्टेट में जो मोल फ्रैक्शन ऑफ ए है उसको मैं डिनोट करता हूं वाई ए से, मैंने अभी पीछे बताया था आपको, देखिएगा ये बताया हुआ।
ये बताया हुआ देखो, mole fraction of A in vapour state Y A, ये बताया हुआ देखो। तो आगे देखिएगा, अब देखो partial pressure, partial pressure of B is equal to total pressure, जिसको मैं बेटा बोल रहा हूं क्या, P total into mole fraction of B in vapour state, ये मैं बोल रहा हूं। तो देखो पीबी क्या होगा, पीबी होगा बेटा P total into Y B, यानी कि वेपर स्टेट के अंदर जो बी का मोल फ्रैक्शन है उसको मैं बोल रहा हूं वाई बी। अभी मैंने दिखाया था आपको कि वेपर स्टेट के अंदर जो ए का मोल फ्रैक्शन है उसको वाई ए से डिनोट करता हूं, जो वेपर स्टेट के अंदर बी का मोल फ्रैक्शन है उसको वाई बी से डिनोट क्या करता हूं। अब थोड़ा सा यहां और देख लीजिए, आगे देखिए total vapour pressure of solution, जिसको मैं बार बार बोल रहा हूं पी टोटल। देखो total vapour pressure of solution, यानी कि सॉल्यूशन का जो टोटल वेपर प्रेशर होगा पी टोटल, वो किसके इक्वल होगा, वो होगा बेटा pressure of A plus pressure of B. ये होगा क्या, pressure of A pressure of B, यानी कि देख लीजिए pressure of A plus pressure of B, जो पी टोटल होगा। अब देखो जो पी टोटल है इसको, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, पी टोटल जो होता है is equal to, ये क्या होता है किसके, अब बताइए प्रेशर ऑफ ए क्या होता है, प्रेशर ऑफ ए होता है अकॉर्डिंग टू किसके, Raoult's के, P naught A into mole fraction of A plus P naught B into mole fraction of B, ये होता है। अब देखो यहां से मैं क्या काम, यहां से क्या करने जा रहा हूं मैं, यहां से मुझे कुछ नहीं करना, बहुत सिंपल सी चीज है। यहां से मुझे सिर्फ Raoult's is equal to Dalton मुझे रख देना है, Raoult's is equal to Dalton. अब बताइए Raoult's ने क्या कहा, Raoult's ने कहा Vapour pressure of A is equal to P naught A into mole fraction of A. और Dalton ने क्या कहा? Dalton ने कहा वेपर प्रेशर ऑफ ए, जो पार्शियल प्रेशर ऑफ ए होता है उसको ही मैं बोल रहा हूँ, vapour pressure of A is equal to P total into Y A. देखिए P naught A into mole fraction of A, इसको मैंने लिख लिया, is equal to P total into Y A, मैंने इसको लिख लिया, इसके इक्वल कर दिया, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो नेक्स्ट पेज पर देखना, नेक्स्ट पेज पे देखो बेटा, मैंने बताया था P naught A into mole fraction of A is equal to P total into Y A, यानी कि Raoult is equal to Dalton. तो यहाँ से मैं यदि वाई ए कैलकुलेट करूँ तो ये आएगा बेटा P naught A into mole fraction of A upon P total. और मैंने आपको P naught A into mole fraction of A upon मैंने आपको पी टोटल दिखाया था, देखिएगा ये जो है पी टोटल, इसकी मैं वैल्यू रखने जा रहा हूँ पी टोटल की, is equal upon P naught A mole fraction of A plus P naught B mole fraction of B. तो यहाँ से मैंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बना लिया है वेपर स्टेट में जो ए का मोल फ्रैक्शन है वाई ए, उसको कैलकुलेट करने का। और यदि इसी तरह से मैं वेपर स्टेट में बी का मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट करने का फॉर्मूला बनाऊँ वाई बी, तो सेम इसी तरह से जैसे मैंने ये बनाया है, तो वो होगा बेटा मेरा P naught B mole fraction of B upon P total is equal to P naught B mole fraction of B upon P total क्या होगा, P naught A into mole fraction of A plus P naught B into mole fraction of B. तो ये मेरा एक दूसरा फॉर्मूला जनरेट किया मैंने, सेम किसकी तरह, ऊपर वाले की तरह, यानी कि वेपर स्टेट में यदि मुझे बी का वेपर स्टेट में बी का मोल फ्रैक्शन देखना है तो दिस इस फॉर्मूले से देखूँगा। यदि वेपर स्टेट में ए का मोल फ्रैक्शन देखना है तो मैं इस तरह से देखूँगा। यहाँ मैं लिख भी दे रहा हूँ आपके लिए, where Y A is equal to mole fraction of A in vapour state Y B is equal to mole fraction of B in vapour state. तो देखो यहाँ मैंने आपको ये सब बताया, तो यहाँ सिर्फ आपको क्या याद रखना है, यहाँ आपको याद रखना है Raoult's is equal to Dalton, Raoult's is equal to Dalton आपको याद रखना है। यानी कि राउल्ट ने क्या बताया था, राउल्ट ने बताया था जो वेपर प्रेशर है, वेपर प्रेशर जो होता है, ये राउल्ट ने बताया था कि वेपर प्रेशर ऑफ ए की बात करता हूं मैं सपोज, तो P naught A into mole fraction of A is equal to, Dalton ने क्या बताया था, Dalton ने बताया था जो वेपर प्रेशर ऑफ ए है बेटा, इसकी मैं बात करूं तो ये क्या आएगा, ये आएगा P total into Y A. तो मुझे सिर्फ क्या याद रखना है, मुझे सिर्फ Raoult is equal to Dalton याद रखना है। जो वेपर प्रेशर ऑफ ए है वो राउल्ट ने बताया था कि P naught A into mole fraction of A, और जो Dalton है बेटा वो वेपर प्रेशर ऑफ ए, जो पार्शियल वेपर प्रेशर है जिसको मैं बोल रहा हूँ वेपर प्रेशर ऑफ ए जिसको बोल रहा हूँ, वो क्या होता है P total into Y A. तो यहाँ से मैं देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ये हुआ करता है, इसको आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बता रहा हूं आपको मैं। ये आप जल्दी से नहीं पकड़ पाओगे। ये ऐसे न्यूमेरिकल को सोल्व क्या, क्या करता है जो बहुत सेकंडों में आप इसको सोल्व कर दिया करोगे। वैसे आप न्यूमेरिकल को फेस करोगे तो बहुत मुश्किल होगी। यदि जिसको इसकी नॉलेज है Raoult is equal to Dalton को कहाँ यूज करना है तो आप कर सकते हो। तो मैं आपको एक न्यूमेरिकल करा रहा हूँ जिससे आपको पता चल जाए कि Raoult is equal to Dalton को कहाँ मुझे यूज करना है, कैसे आपको माइंड में आएगा कि यहाँ Raoult is equal to Dalton को यूज करना है। तो वो देख लीजिए क्वेश्चन, मैं एक क्वेश्चन आपको एक प्रॉब्लम लूंगा जरूर इसकी और आपको बताऊंगा। देखिए किस तरह के क्वेश्चन आपको डील करने पड़ सकते हैं Raoult is equal to Dalton. ये मैं इसलिए इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ बेटा, ये मतलब हर किसी बुक में नहीं दिया हुआ Raoult is equal to Dalton, और बच्चों को पता भी नहीं होता कि कहाँ यूज करना है, किस तरह के न्यूमेरिकल से उनको प्रॉब्लम आ सकती है, फेस करनी पड़ सकती है। तो देखिएगा एक क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ, the vapour pressure of benzene and toluene are 75 mmHg and 22 mmHg respectively. If 0.3 mole benzene and 0.7 mole toluene are mixed, then calculate the mole fraction of benzene in vapor state. Vapour pressure benzene और टोलुइन का दिया हुआ है और 0.3 mole benzene and 0.7 mole toluene are mixed, then calculate the mole fraction of benzene in vapour state. तो देखो किस तरह से सोल्व करूंगा। ये बेटा मेरा एक पोर्ट है, इसमें क्या है, इसमें बेंजीन है और टोलुइन है। कितना है बेंजीन? 0.3 मोल बेंजीन है और 0.7 मोल टोलुइन है। और इसका जो वेपर प्रेशर है, मुझे इंडिविजुअल वेपर प्रेशर दिया हुआ है 75 और 22। तो ये मालूम कर रहा है calculate the mole fraction of benzene in vapour state. Benzene का इस वेपर स्टेट में कितना मोल फ्रैक्शन है। ये जो वेपर है ये किसकी है, बेंजीन की भी है और टोलुइन की भी है। तो ये पूछ रहा है वेपर, ये पूछ रहा है मोल फ्रैक्शन, ये पूछ रहा है बेटा मोल फ्रैक्शन ऑफ बेंजीन इस वेपर स्टेट में, इन वेपर स्टेट, यानी कि जो वेपर हैं जो बेंजीन की भी है और टोलुइन की भी है, इसमें बेंजीन का वेपर प्रेशर मालूम कर रहा है। तो यहाँ देखो मुझे क्या क्या दिया हुआ है, पी नोट बेंजीन जिसको मैं लिख रहा हूं बी, या पूरा ही लिख लेता हूं, पी नोट बेंजीन दिया हुआ है 75 M M H G, P naught toluene जो दिया हुआ है प्योर टोलुइन का vapour pressure 22 M M H G, mole of benzene दिया हुआ है 0.3 और मोल ऑफ टोलुइन दिया हुआ है 0.7। तो देखो मैंने आपको बताया था फॉर्मूला, यदि मैं मोल ऑफ बेंजीन को कैलकुलेट करूं तो ये क्या आएगा, सॉरी मोल ऑफ बेंजीन नहीं है, मोल फ्रैक्शन ऑफ बेंजीन। यदि मैं बेंजीन का मोल फ्रैक्शन को कैलकुलेट करूं, मोल फ्रैक्शन ऑफ बेंजीन, तो इसके लिए मैंने आपको फॉर्मूला बताया कई बार। ये होगा बेटा मेरा moles of benzene upon total moles. अब मोल्स ऑफ बेंजीन कितने हैं देखो, 0.3, ये मोल्स ऑफ बेंजीन है, अपॉन टोटल मोल, यानी कि बेंजीन और टोलुइन का टोटल मोल, तो 0.3 प्लस 0.7 is equal to 0 point कितना आएगा बेटा, इसको आप कैलकुलेट करोगे तो ध्यान से देखना कितना आएगा। ये आने वाला है 0.3 अपॉन, ये कितना हो जाएगा 0.3 प्लस 0.7, 0.3 आएगा 0.3। हम जानते हैं X toluene plus X benzene is equal to होता है कितना, 1। यानी कि एक लिक्विड सॉल्यूशन में, एक लिक्विड सॉल्यूशन में जितना भी मोल फ्रैक्शन होता है उनका सबका जो सम होता है, जितने भी कंपोनेंट होते हैं एक लिक्विड सॉल्यूशन में जितने भी कंपोनेंट होते हैं उन सबका जो मोल फ्रैक्शन होता है वो होता है बेटा कितना, वो होता है 1। तो देखिए आगे, तो यहाँ से देखो ये X toluene plus X benzene equal to 1, तो एक्स टोलुइन यदि कैलकुलेट करूँ तो ये क्या आएगा बेटा, ये आएगा 1 माइनस एक्स बेंजीन, और एक्स बेंजीन कितना है 0.3, तो ये निकल के आएगा 0.7, यानी कि एक्स टोलुइन निकल के आया कितना 0.7। देखिएगा आगे, एक्स टोलुइन निकल के कितना है मेरा 0.7 निकल के आता है एक्स टोलुइन। अब देखो मुझे क्या रखना है बेटा, मुझे रखना है Raoult is equal to Dalton, Raoult is equal to Dalton मुझे रखना है, मुझे और कुछ नहीं करना, मुझे रखना है क्या Raoult is equal to Dalton मुझे रखना है। तो देखो मैं इसको किस तरह से रखूँगा, बहुत आसान हुआ करता है। क्या बताया था मुझे, मुझे बताया था कि यदि मान लीजिए वेपर प्रेशर ऑफ बेंजीन देखूँ, राउल्ट ने बताया था मुझे वेपर प्रेशर ऑफ यदि बेंजीन देखूँ पी बेंजीन, तो वो होता है P naught benzene into mole fraction of benzene. और Dalton ने क्या बताया था, यदि मान लीजिए मैं partially vapour pressure of benzene देखूँ, जिसे मैं पी बेंजीन ही बोलता हूँ, मैंने आपको बताया था, तो ये क्या होता है P total into Y B, यानी कि वेपर स्टेट में वेपर स्टेट में बी का मोल फ्रैक्शन, तो देखो पी टोटल निकाल लेते हैं एक बार। पी टोटल क्या होता है, ये मैंने बताया हुआ आपको, P naught B into mole fraction of B plus P naught toluene into mole fraction of toluene is equal to 75 दिया हुआ है, 0.322 दिया हुआ है, 0.7 आया है, तो ये निकल के आ जाएगा बेटा जो पी टोटल है मेरा, ये आ जाएगा 37.9 एम एम एच जी। ये मैंने निकाल लिया पी टोटल, इससे निकाल लिया पी टोटल, जो प्रेशर, जो प्रे-, टोटल प्रेशर होता है वो इससे निकाल लिया मैंने, P naught B into mole fraction of B. ये बी क्या है, बेंजीन है बेटा, ये P naught benzene mole fraction of benzene, P naught toluene mole fraction of toluene, तो ये निकल के आता है 37.9 एम एम एच जी। अब देखो अब कुछ नहीं बचा इस क्वेश्चन में, अब ये सॉल्व हो जाएगा। Raoult is equal to Dalton रखना है, P naught B into mole fraction of B is equal to P total into Y B. Y B क्या है, वेपर स्टेट में बी का मोल फ्रैक्शन, तो यहाँ से वाई बी इक्वल टू आएगा बेटा P naught B benzene into mole fraction of benzene upon P total. ये कितना दिया हुआ है, 75 into 0.3 upon P total कितना दिया आया मेरा 37.9, अभी मैंने निकाला था पीछे, तो यहाँ से वाई बी निकल के आएगा मेरा 0.59, यानी कि जो मोल फ्रैक्शन है वेपर स्टेट के अंदर बी का मोल फ्रैक्शन वो कितना है 0.59। तो ये हमने क्वेश्चन सोल्व किया Raoult is equal to Dalton पे। तो इस तरह की आपको प्रॉब्लम फेस करने पड़ सकते हैं Raoult is equal to Dalton पर, तो कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं होता, बहुत आसान काम होते हैं, बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं। तो ये मेरा देखो क्या आया, ये है बेटा mole fraction of benzene in vapour state 0.59, ये मेरे से मालूम कर रहा था। अब मैं इसकी थोड़ा सा लिमिटेशन और बता देता हूँ आपको, फिर मैं इस लेक्चर को एंड करता हूँ। इसकी जो limitations होती हैं, limitations ऑफ Raoult's law, जो Raoult's law की limitations हैं वो देख लीजिए। Number 1, solute and solvent should not chemically react. Solute और सॉल्वेंट को आपस में केमिकली रिएक्ट नहीं करना चाहिए। Second, the solute should not dissociate और associate in the solution. The solution should not dissociate और associate in the solution. जो सॉल्यूट है बेटा वो ना तो डेसोसिएट होना चाहिए और ना ही एसोसिएट होना चाहिए सॉल्यूशन के अंदर। अब देखो डेसोसिएट क्या होता है, डेसोसिएट लाइक जैसे NaCl होता है, ये डेसोसिएट होके क्या हो जाता है, Na प्लस और Cl माइनस में डेसोसिएट हो जाता है। अब देखो एसोसिएट क्या होता है, एसोसिएट लाइक जैसे two C H three C O O H है, ये एसोसिएट होकर C H three C O O H ये डाइमर बना लेता है, डाइमर, इसको कहते हैं एसोसिएट और इसको कहते हैं डाइसोसिएट। तो लिमिटेशन क्या है बेटा, solute and solvent should not be chemically react, आपस में रिएक्ट नहीं करना चाहिए। जो सोल्यूट है उसको ना ही डाइसोसिएट होना चाहिए और ना ही उसको एसोसिएट होना चाहिए सॉल्यूशन के अंदर। तो ये मैंने आज आपको कराया, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था ये मेरा, इसको आप ध्यान से पढ़िएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नए टॉपिक के साथ, जो मैं कराऊंगा अपने नेक्स्ट लेक्चर में। जो बेटा मेरा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो होगा मेरा लेक्चर नंबर टेंथ, ये था मेरा लेक्चर नंबर नाइन्थ। तो आप तब तक प्रैक्टिस कीजिए, घर पे रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।